Hi guys, I am D R X Saspal Patel and welcome back to our YouTube channel Pharmacure. आज हम इस वीडियो में जानेंगे glutathione tablets के बारे में। देखिए, glutathione tablets एक ऐसी टैबलेट्स होती है जिसके बारे में कहा जाता है कि यह टैबलेट्स हमारे पूरे शरीर को गोरा बना सकती है, या इस टैबलेट के उपयोग से काले से काला व्यक्ति भी गोरा हो सकता है, चाहे कोई व्यक्ति कितना भी काला क्यों ना हो या कोई व्यक्ति ऐसा हो जो कि जन्म से ही काला क्यों ना हो, यदि ऐसा व्यक्ति भी इस टैबलेट का उपयोग करता है तो वह भी पूरी तरह से गोरा हो सकता है। तो glutathione tablets के बारे में इस वीडियो में हम संपूर्ण तरीके से जानेंगे glutathione होता क्या है, क्या-क्या इसके मेन यूजेस होते हैं, क्या-क्या इसके मेजर यूजेस होते हैं, क्या glutathione tablets वाकई हमारे शरीर को गोरा बनाती है, यदि हाँ तो कैसे, क्या हम इस टैबलेट्स का उपयोग शरीर को गोरा होने के लिए कर सकते हैं या इस टैबलेट का उपयोग हम शरीर को गोरा बनाने के लिए कर सकते हैं, क्या कोई काले से काला व्यक्ति भी इस टैबलेट के उपयोग से गोरा हो सकता है। इस वीडियो में हम संपूर्ण तरीके से डिटेल में जानेंगे आखिर कोई व्यक्ति यदि गोरा होता है तो कैसे होता है, यह हमारी बॉडी में कैसे वर्क करती है, क्या-क्या इसके मेन यूजेस होते हैं, क्या-क्या इसके साइड इफेक्ट होते हैं, क्या-क्या इसकी वार्निंग्स होती हैं और इसको उपयोग करने का सही तरीका क्या है, संपूर्ण तरीके से डिटेल में जानेंगे। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें, वीडियो काफ़ी नॉलेजेबल और इम्पोर्टेंट रहने वाला है। तो सबसे पहले हम थोड़ा सा इसके बारे में बेसिक जान लेते हैं। glutathione होता क्या है? देखिए, glutathione एक नेचुरल एंटीऑक्सीडेंट होता है, या हम यूं कहें कि मास्टर एंटीऑक्सीडेंट होता है, जो कि सभी जगह प्रेजेंट होता है, चाहे प्लांट हो, एनिमल हो, फंगल हो, बैक्टीरियल हो या ह्यूमन हो, सभी जगह यह नेचुरली प्रेजेंट होता है। यह glutathione हमारी बॉडी में नेचुरली बनता है cysteine, glycine और glutamic acid नाम के amino acid के थ्रू हमारी बॉडी में नेचुरली बनता है। लेकिन जब कभी भी glutathione की किसी भी बॉडी को या किसी भी व्यक्ति को ज़रूरत होती है तब हम glutathione आर्टिफिशियली तैयार करते हैं, सिंथेटिकली लैब में तैयार करते हैं टैबलेट्स के रूप में या इंजेक्शन के रूप में। तो हम इसको टैबलेट्स या इंजेक्शन के रूप में सिंथेटिकली बना करके हम किसी की बॉडी में इंजेक्ट करते हैं या टैबलेट्स के रूप में ओरली देते हैं। यदि हम glutathione tablets या इंजेक्शन के मेन यूजेस की बात करें तो इसके जो मेन यूजेस होते हैं वह होते हैं सीवियर liver टॉक्सिसिटी, न्यूरोटॉक्सिसिटी और कुछ मामलों में यह एंटी एजिंग प्रॉपर्टी भी दिखाती है और कुछ मामलों में यह इम्यूनिटी पावर को भी इंक्रीज करती है। इसके यह मेन यूजेस होते हैं, जिसके लिए इन्हीं कारणों के लिए ही टैबलेट, glutathione की टैबलेट और इंजेक्शन को बनाया गया है। इन्हीं डिसीज के ट्रीटमेंट के लिए इस टैबलेट या इंजेक्शन को बनाया गया है। इसके अलावा कोई भी अदर इसका यूजेस नहीं होता है। मतलब सीधे से शब्दों में यदि कहें तो glutathione tablet या इंजेक्शन का हमारी skin से कोई भी लेना देना नहीं है। यह हमारी skin के ट्रीटमेंट के लिए बिल्कुल भी नहीं बनी है। तो आखिर जब यह टैबलेट या इंजेक्शन हमारी skin के ट्रीटमेंट के लिए नहीं बनी है तो यह कैसे हमारे शरीर को गोरा बना देती है? तो देखिए, glutathione हमारी skin को गोरा करता है, यह एक Reality है। अब कैसे गोरी करती है वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए, हमारी skin का कलर करता है टू टाइप से डिपेंड करता है। एक तो होता है जेनेटिक कारण और दूसरा होता है मेलानिन कारण। जेनेटिक जो कारण होता है जो कि पीढ़ी दर पीढ़ी चला आता है, किसी के घर में ब्लैक होता है तो वह लास्ट तक ब्लैक चला जाता है, किसी के घर में गोरा होता है तो वह गोरा लास्ट तक चला जाता है। तो यह हो गया एक जेनेटिक कारण। अब दूसरा होता है मेलानिन कारण। किसी की बॉडी में कम मेलानिन होता है, किसी की बॉडी में ज़्यादा मेलानिन होता है। तो मेलानिन हमारी बॉडी में नेचुरली होता है, तो यह किसी की बॉडी में कम होता है या किसी की बॉडी में ज़्यादा होता है वो अलग बात है। तो यदि किसी की बॉडी में यदि कम मेलानिन होगा तो उसका गोरा कलर होगा, यदि किसी की बॉडी में बढ़ जाता है मेलानिन तो उसका कलर डार्क या ब्राउन हो जाता है। जैसे कि जब भी हम धूप में जाते हैं तो हमारा skin का जो कलर होता है वह डार्क हो जाता है या ग्रे कलर का होने लगता है, क्योंकि धूप में हमेशा मेलानिन बढ़ता है, मेलानिन का प्रोडक्शन बढ़ता है। इसलिए कई व्यक्ति आपने देखे होंगे गोरे व्यक्ति धूप में जाने से कतराते हैं, क्योंकि उनकी skin का कलर डार्क होने का खतरा रहता है, क्योंकि मेलानिन का प्रोडक्शन धूप में बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। अब मेलानिन भी टू टाइप्स के होता है और जैसे ही मेलानिन टू टाइप्स का होता है तो उसके अलग-अलग कलर उस पर डिपेंड करते हैं। मेलानिन टू टाइप्स का होता है, यूमेलानिन और फ्यूमेलानिन। जो यूमेलानिन होता है उसका कलर डिपेंड करता है डार्क और ब्राउन, मींस यूमेलानिन की वजह से जो skin का कलर होता है वह होता है डार्क और ब्राउन, और जो फ्यूमेलानिन की वजह से होता है, फ्यूमेलानिन की वजह से जो skin का कलर होता है वह होता है येलो और रेडिश कलर, या हम जिसको गोरा भी बोलते हैं। तो हमारी बॉडी में skin का कलर डिपेंड करता है मेलानिन पर, चाहे किसी की बॉडी में यूमेलानिन हो या फ्यूमेलानिन हो, मेलानिन पर ही हमारी skin का कलर डिपेंड करता है। तो जब भी हम glutathione टैबलेट्स लेते हैं या glutathione इंजेक्शन लेते हैं तब मेलानिन की वजह से ही हमारी बॉडी में skin का कलर चेंजेस होता है। अब कैसे का, कैसे होता है वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए, हमारी बॉडी में जो मेलानिन होता है वह हमारी बॉडी में नेचुरली मेलानोसाइट से बनता है, और जब भी हम यह मेलानोसाइट से बनेगा तो उसमें एक एंजाइम वर्क करता है मेलानिन को बनाने के लिए, जो होता है टायरोसिन काइनेज। और जो टायरोसिन काइनेज जो एंजाइम होता है वह क्या करता है, मेलानिन को बनाने के हेल्प करता है। तो जब भी हम टैबलेट्स, glutathione का टैबलेट्स या इंजेक्शन लेंगे, तब यह glutathione का टैबलेट्स या इंजेक्शन क्या करता है, टायरोसिन काइनेज नाम के एंजाइम को इनहिबिट कर देता है। और जब टायरोसिन काइनेज नाम का एंजाइम ही नहीं बनेगा तो मेलानिन का प्रोडक्शन ही रुक जाएगा। मेलानिन का प्रोडक्शन कैसे रुक जाएगा? जब भी हमारी बॉडी में नेचुरली मेलानोसाइट जो होती है मेलानिन को बनाती हैं, किसके थ्रू बनाती हैं? टायरोसिन काइनेज नाम के एंजाइम के हेल्प के थ्रू मेलानिन बनाती हैं। तो glutathione टैबलेट्स या इंजेक्शन क्या करता है, टायरोसिन काइनेज नाम के एंजाइम्स को इनहिबिट कर देता है या उसकी सिंथेसिस को इनहिबिट कर देता है, जिससे कि मेलानिन आगे फर्दर ग्रो नहीं होता, उसको प्रोडक्शन रुक जाता है। तो जितना कम हमारी बॉडी में मेलानिन बनता है उतना हमारी skin ग्लो करती है और उतना ही हमारी skin का कलर रेडिश येलो कलर का या गोरा होने लगता है। और जितना ज़्यादा हमारी बॉडी में मेलानिन होता है उतना ज़्यादा हमारी skin ब्राउन और डार्क होगी। तो यही काम होता है glutathione tablets का या इंजेक्शन का कि वह टायरोसिन काइनेज की सिंथेसिस को रोक देती है और फर्दर मेलानिन का प्रोडक्शन रुक जाता है और हमारी skin का कलर है जो कि गोरा होने लगता है। अब जो हमारी बॉडी में टू टाइप्स के मेलानिन होते हैं, मींस यू मेलानिन और फ्यू मेलानिन, इसके कुछ बेनिफिशियल इफेक्ट भी होते हैं और साइड इफेक्ट भी होते हैं। जो यू मेलानिन होता है इसका बेनिफिशियल इफेक्ट भी होता है। जब भी यू मेलानिन हमारी बॉडी में ज़्यादा बनता है तब क्या होता है, हमारी बॉडी का कलर ब्राउन और डार्क होता है। और यह क्या करता है, हमें जो सन से के थ्रू जो अल्ट्रावायलेट रे आती है उसके थ्रू हमारी रक्षा करता है, हमें बचाता है। और जो फ्यू मेलानिन होता है जिसकी वजह से हमारी बॉडी का कलर गोरा होता है, वह क्या करता है, वह अल्ट्रावायलेट रे से हमें नहीं बचा पाता है। तो आखिर क्या कारण है कि जिसकी वजह से लोग glutathione tablets या इंजेक्शन का उपयोग मिसयूज़ करने लगे, मीन्स गलत उपयोग करने लगे, गोरा होने के लिए करने लगे। देखिए, जब भी किसी व्यक्ति को liver severe liver toxicity, liver toxicity या न्यूरोटॉक्सिसिटी होती थी तो glutathione tablets और इंजेक्शन उपयोग किए जाते थे। तो उसका साइड इफेक्ट ये होता था कि जब भी किसी पेशेंट में glutathione tablet या इंजेक्शन उपयोग किया जाता था तब उसका साइड इफेक्ट यह देखने को मिलता था कि उसके skin में ग्लो आता था, उसकी skin है ना गोरी हो रही थी, रेडिश हो रही थी, येलो कलर की हो रही थी। तो जितने जितने ज़्यादा इंजेक्शन का उपयोग किया गया, जितना ज़्यादा टैबलेट का उपयोग किया गया, उतना ज़्यादा वह व्यक्ति गोरा हो रहा था। धीरे धीरे यह चीज़ सभी को पता चलती गई और सभी में यह चीज़ फैल गई और सभी को धीरे धीरे यह चीज़ पता चल गई और सभी लोग इन चीज़ का मिसयूज़ करने लगे, glutathione tablet और इंजेक्शन का मिसयूज़ करने लगे, मीन्स गोरा होने के लिए उपयोग करने लगे, जबकि यह टैबलेट्स और इंजेक्शन गोरा होने के लिए नहीं है।